थांक्यू मानी सदर्श्या आपने जो प्रश्ण पुछाओ सही है कि क्या हम दूसरा फटलाइजर के लिए नेनो टेक्नोलोजी का इस्तेमाल कर सकते हैं हमने उसका प्रयोग करना चालू किया है कई इंडियन कंपनी और इंडियन साइन्टिस्ट उसके पीछे लगे है नेनो डियेपी बनके अभी वो इंस्पेक्शन के स्टेज पे है रिसर्च उसका ओडेडी हो चुका है हमारा फटलाइजर कंट्रोल ओडर में लाने के लिए जो जो पेरामिटर में से उसको पास होना है उसका स्टेडी चल रहा है मेरा मानना है कि आने वाले दिनों में नेनो डियेपी भी आएगा नेनो जिंक भी आएगा, नेनो सलफर भी आएगा और भारत के फटलाइजर सेक्टर में बहुत बड़ी क्रांती विश्व के फटलाइजर सेक्टर में बहुत बड़ी क्रांती इंडिया से होगी